नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। कल शाम को वसई पूर्व के वालिव में एक खूनी संघर्ष हुआ था, जिसकी रिपोर्ट हमने पहले के वीडियो में चलाई है। घटना की जानकारी पर हम ग्राउंड जीरो पर पहुंचे थे, वहां से हमने लाइव रिपोर्टिंग की थी। उस घटना में एक नई अपडेट यह सामने आई कि उस घटना का लाइव सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। ये जो स्क्रीन पर आप सीसीटीवी फुटेज देख रहे हैं, ये सीसीटीवी फुटेज उसी घटना का है, जिसमें आप साफ तौर पर देख सकते हैं किस तरह से पहले एक बोलेरो गाड़ी को सामने से एक वैन आकर टक्कर मारती है, उसके बाद में दोनों गाड़ी में से उतरकर लोग आपस में भिड़ने लगते हैं। बोलेरो गाड़ी का चालक जब उतरता है तब दूसरी गाड़ी में से 3-4 लोग उतरकर उसके ऊपर टूट पड़ते हैं। जो हाथ में जो कुछ आता है, लाठी, डंडा, यहां तक कि तलवार, उससे उस पर वार किया जाता है। आप सीसीटीवी देख सकते हैं, ये सीसीटीवी खौफनाक है, भयानक है, लेकिन सीसीटीवी है और सीसीटीवी झूठ नहीं बोलते हैं। यह घटना कल शाम की है। हमने घटना का विवरण आपको पहले की वीडियो में दिखाया है। साथ ही साथ इस घटना के चश्मदीद मनसे नेता ने क्या कुछ कहा था वो भी आपको हमने दिखाया है। इस घटना में उन्होंने जिस तरह से बताया था कि लाठी डंडों से वार किया जाता है, उसके बाद में एक शख्स द्वारा बंदूक हवा में लहराई जाती है। तो आप वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से एक शख्स बंदूक हवा में लहरा रहा है और कहीं ना कहीं दहशत का माहौल पूरे क्षेत्र में उस वजह से फैल गया था। हालांकि यह घटना आपसी गैंगवार की है और जो मिली जानकारी के अनुसार ये जो दोनों ही पक्ष है, यह पक्ष सड़क पर चलने वाले आवारा सुअरों का शिकार कर उनको बाजार में बेचते हैं, उनको काटकर, इनका ये मुख्य धंधा है। और इसी धंधे में प्रतिस्पर्धा के चलते कोई ना कोई इनके आपसी विवाद हुआ रहेगा, जिसका ये परिणाम सामने आया, खूनी संघर्ष सामने आया। इस घटना पर पुलिस फिलहाल जांच कर रही है और ऐसी जानकारी बाद में सामने आई कि वो जो शख्स जिसके साथ मारपीट की गई थी और लहूलुहान कर दिया गया था, उसको वसई पूर्व के प्लेटिनम अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पुलिस मामले की पूरी छानबीन कर रही है। हम आपको ये सीसीटीवी दिखा रहे हैं, सीसीटीवी उसी घटना का है और जहां हमने खुद रात को प्रत्यक्ष जाकर रिपोर्ट बनाई थी। अब देखना यह है कि इस घटना के बाद इस घटना के सीसीटीवी फुटेज के सामने आने के बाद पुलिस कब इन आरोपियों तक पहुंच पाएगी? और ये कोई पहला मामला नहीं है जब ये गैंग इस तरह से इनमें जंग छिड़ी हो। इसके पहले भी 2018 में और ऐसी घटनाएं इस गैंग की हो चुकी है। पहले भी जानलेवा हमला इस गैंग में आपस में हो चुका है। तो कहीं ना कहीं ये मामला चाहे भले ही गैंगवार का था, लेकिन नाईकपाड़ा जिस जगह में यह घटना घटित हुई वहां के लोगों में दहशत फैल गई। अब पुलिस के लिए चैलेंज रहेगा कि पुलिस किस तरह से इन अपराधियों को पकड़ती है और लोगों को दहशत मुक्त करती है, भय मुक्त करती है। एक बार फिर से आपको बता दें, कल शाम जो घटना घटित हुई थी, खूनी संघर्ष हुआ था, उस खूनी संघर्ष का ये सीसीटीवी फुटेज है और ये सीसीटीवी फुटेज अभी सोशल मीडिया में काफी वायरल भी हो रहा है। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार। जयेंद्र सर, बताइए क्या घटना यहाँ घटित हुई,
आज 6 बजे की ये टाइम है, 6 बजे शाम को मैं इधर ऑफिस में आया था, तभी जैसा दोनों बोलेरो एक आपस में भिड़ाई और सामने वाले एक बोलेरो में से 4-5 आदमी भागने चालू हो गए और एक बोलेरो में से 3 आदमी निकले। उन्होंने तुरंत तलवार निकाला और सामने वाले को दादू करके उसको तुरंत मारना चालू किया और एक के हाथ में बंदूक थी। बचाने वाले जाने वाले थे, मगर सामने वाले ने बोले यार सामने कोई आएगा तो उसको उड़ा दिया जाएगा, इसके लिए उसको बचाने गए नहीं। तुरंत फिर वो उसको मारे, पैर पे मारे, हाथ पे मारे और उसको गाड़ी में डाल के लेके गए।
उसकी परिस्थिति कैसी?
शायद मुश्किल है बचने के, क्योंकि वो जितना मारा है ना सर बिर पे शायद मारे उसके, बहुत मारा उसको, तलवार से मारे डायरेक्ट। एक तलवार आपके पुलिस स्टेशन में शायद जमा भी हुआ है अभी, वो नीचे गिरी थी तलवार।
हमारे चैनल SaifNewsLive पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपर्क करें।